Brought to you by Tecno Camon 30 series.
Siwan का चुनाव छठे पेज में समाप्त हो गया और अब 4 जून को रिजल्ट आने वाला है और तमाम लोगों की जो निगाहें हैं वो टिकी हुई है कि आखिरकार सिवान का सांसद कौन होगा। और bihar tak की टीम इन्हीं मुद्दों पर बात करने के लिए एग्जिट पोल क्या है सिवान का, इसी पर चर्चा करने के लिए, एग्जिट पोल जानने के लिए कि कौन जीत रहा है और कौन सिवान से हार रहा है, आ, तमाम कई पत्रकार बंधुओं के साथ मौजूद हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और हम सबसे पहले परिचय कराएंगे एनडीटीवी से अविनाश कुमार उर्फ मदन जी हैं, नवभारत टाइम्स से दीनबंधु सिंह हैं, नारद मीडिया से आ, राके, आ, आ, राजेश श्रीवास्तव जी हैं, आ, राजेश पांडे जी हैं और अभिषेक श्रीवास्तव जो कि अभी भारत से हैं, और यहाँ पे राकेश गुप्ता जी हैं जो पत्रकार हैं। ये पत्रकारों की टीम है सिवान की, वरिष्ठ पत्रकार हैं और इनसे जानेंगे कि आखिरकार सिवान का क्या कुछ एग्जिट पोल है जो bihar tak के माध्यम से हम जानेंगे। तो सबसे पहले हम जानेंगे अभिषेक जी से। अभिषेक जी, क्या है सिवान का एग्जिट पोल, कौन हार रहा है और कौन जीत रहा है?
देखिए, करीब पत्रकारिता करते हुए मुझे दो से ढाई दशक हो गए और इस दौरान करीब लोकसभा के चुनाव की बात करें तो करीब पाँच से लेकर छः लोकसभा चुनावों में मैंने खुद रहा है, रिपोर्टिंग किया है। तो मेरा जो अनुभव रहा है इस लोकसभा चुनाव को लेकर, तो आपको बताऊं कि सिवान की जो राजनीति है बाकी जो देश के जितने भी दूसरे जो ज़िले हैं उनसे अलग हटकर है यहाँ की राजनीति। पिछले दो दशकों में मैंने यही देखा है कि यहाँ की जब भी लोकसभा चुनाव होते हैं तो एक ही मुद्दा रहता है और वो मुद्दा रहता है कि शहाबुद्दीन वर्सेज एंटी शहाबुद्दीन, इसी मुद्दे पर चुनाव लड़ा जाता है। बाकी कोई भी लहर यहाँ काम नहीं करती है, किसी का पार्टी का कोई काम नहीं करता है। तो इस बार भी जो चुनाव हुआ है, हालांकि अब मोहम्मद शहाबुद्दीन तो यहाँ नहीं रहे, इस दुनिया में नहीं रहे, लेकिन उनकी पत्नी जैसे पिछले दो तीन सालों से टर्म से वो प्रत्याशी रह रही थी, तीन बार चुनाव लड़ी थी और इस बार भी उन्होंने चुनाव लड़ा और इस बार वो निर्दलीय चुनाव लड़ी।
तीन बार चुनाव लड़े,
लेकिन अब मेरा जो ये है कि मैंने पहले ही बताया कि चुनाव जो यहाँ होता था शहाबुद्दीन वर्सेज एंटी शहाबुद्दीन, तो यहाँ का जनता का जो मन होता है, मतदाताओं का जो मन होता है, मैंने देखा है, पढ़ा है उसको कि वो लोग खासकर शहाबुद्दीन के खिलाफ ही जाते थे। तो मुझे लगता है कि इस बार भी चुनाव में वही परिणाम देखने को मिलेगा। हालांकि काफ़ी
मतलब कि आपका कहना है कि एक तरफ शहाबुद्दीन के पक्ष में, दूसरा जो पक्ष है वो विरोध में है।
जी विरोध में है। अब इसमें दो पार्टियां,
तो आपका मंतव्य क्या है? आप एक वरिष्ठ पत्रकार हैं, कई वर्षों से पत्रकारिता आप कर चुके हैं, क्या आकलन क्या लग रहा है, किसकी जीत हो सकती है और किसकी हार?
देखिए जीत की बात करें तो सीधे तौर पे तो मैं ये नहीं कह सकता हूं कि कौन जीतेगा, लेकिन मैंने जो आकलन किया है, सारे डाटा मैंने देखे हैं, उससे मुझे लग रहा है कि दो पार्टियों के बीच ही लड़ाई है। एक राजद का जो महागठबंधन हो गया, राजद के उम्मीदवार हो गए और जो एनडीए के उम्मीदवार हैं, jDU के उम्मीदवार हैं, इन्हीं दोनों के बीच कांटे की लड़ाई है। हालांकि चुनाव को त्रिकोणीय माना जा रहा था हिना शहाब को लेकर, लेकिन मैं बताऊं कि जो परिणाम आएंगे वो इन्हीं दोनों के बीच देखने को मिलेंगे।
मतलब कि आपका कहना है पार्टी बनाम पार्टी निर्दलीय कहीं नहीं है।
बिल्कुल, अब मेरा जो ये मानना है, मेरा जो अभी तक का अनुभव रहा है, मैं यही कहूँगा कि निर्दलीय यहाँ पे तीसरे और चौथे नंबर पर ही जाएंगे, लड़ाई पार्टियों के बीच ही रहेगी।
चलिए राकेश जी से जान लेते हैं क्या लग रहा है। राकेश जी, bihar tak पे आप लोगों का एग्जिट पोल क्या होगा, क्योंकि आप लोग पत्रकार हैं और आप लोगों ने यहाँ पे देखा है क्या कुछ माहौल इस बार चुनाव का रहा है, क्या कहना चाहेंगे, किस तरह की लड़ाई होगी?
पच्चीस तारीख को हम गए थे मतदान केंद्र पर, भ्रमण भी कर रहे थे सभी जगह। जो हम अपने आंखों से देख पाए हैं कि लड़ाई जो है निर्दलीय और एनडीए और निर्दलीय के बीच है, हिना साहब के साथ डायरेक्ट टक्कर में है। एबीसी साहब जो RJD से हैं उनका तो हमको टक्कर नहीं दिखा, लेकिन जो ज़्यादा बहुल क्षेत्र है वहाँ पर वो ज़रूर लीड लेंगे। और हमारे अनुसार जो लड़ाई दोनों आमने सामने की है, कांटे की टक्कर में है, पलड़ा भारी तीर छाप का है।
पलड़ा भारी तीर छाप का है।
हाँ।
चलिए और जान लेते हैं मदन जी से, ये भी लगातार तमाम बूथों पर भी जा रहे थे चुनाव के दिन या उसके पहले भी, क्या लग रहा है आपको? अभिषेक जी ने बताया कि पार्टी बनाम पार्टी लड़ाई है, गुप्ता जी ने कहा कि तीर भारी पड़ रहा है, आपको क्या लग रहा है?
नहीं, मेरे देखने से निर्दलीय की ही लड़ाई है, निर्दलीय और एनडीए की ही लड़ाई है और हर जगह देखने को यही मिल रहा था कि निर्दलीय भारी पड़ रहा है। लेकिन जहां तक ये मुद्दे की बात है तो मुद्दों पर देख रहे हैं जो ग्रामीण विकास और ग्रामीण को जो क्षेत्रीय विकास का मुद्दा है वो क्षेत्रीय सिवान जिले के मुद्दे हैं, उस मुद्दे पर ज़्यादा लोग हावी हैं और यहाँ अगड़ी और पिछड़ी जाति का मुद्दा ज़्यादा हावी।
तो यहाँ पे लड़ाई आप किसको मान रहे हैं, किस तरीके की मान रहे हैं, किनसे किनसे लड़ाई होगी?
मैं निर्दलीय और एनडीए की लड़ाई को मान रहा हूँ,
निर्दलीय में हिना साहब और एनडीए की लड़ाई।
एनडीए की लड़ाई को मान रहा हूँ।
और इसमें अगर देखा जाए तो आप लोगों ने जिस तरीके से रिपोर्टिंग की है उसमें क्या कुछ आ रहा है, कौन किस पर भारी पड़ सकता
एनडीए अभी तो भारी है, एनडीए बहुमत के आधार पर और मोदी जी के विकास के नाम पर जो हवा चली थी वो मोदी जी के विकास के नाम पर एनडीए भारी है, लेकिन लड़ाई बहुत कठिन है और कम अंतर, अंतर से ही जीत होगी।
है? एनडीए भारी पड़ रहा है। चलिए, लड़ाई कठिन है, कांटे की टक्कर है, लेकिन एनडीए भारी पड़ेगा। ये इनका मदन जी का जो अविनाश कुमार सिंह है, इनका कहना है, जो कि एनडीटीवी के रिपोर्टर हैं और नवभारत टाइम्स के जो है दीनबंधु जिनसे जान लेते हैं, आपका मंतव्य क्या है? आप लोग भी लगातार बूथों तक पहुंचे हुए हैं, सिवान का एग्जिट पोल क्या है, पत्रकारों का क्या कुछ है?
देखिए, सिवान का चुनाव जो देश के बाकी चुनाव थे उससे थोड़ा भिन्न है। यहाँ नेशनल मुद्दा पे हावी रहा यहाँ का लोकल इश्यूज। यहाँ जो प्रत्याशी, जो निर्दलीय प्रत्याशी, एनडीए का प्रत्याशी और जो महागठबंधन, इंडी गठबंधन के जो प्रत्याशी हैं, ये तमाम लोगों का लोकल इश्यूज ही रहा। मतलब जैसे आरोप में घटकटवा, तो कोई कहा कि भाई पुराना आतंकवाद या उग्रवाद या फिर यहाँ हिंसा, यही सब आपसी लोकल जो मुद्दे हैं एक दूसरे पर वार प्रतिवार यही सब चलते रहा। नेशनल यहाँ जो मुद्दे हैं वो कम देखने को मिले। तो इसका क्या होगा कि इसका परिणाम ये बदलेगा यहाँ कि यहाँ का जो वोट परसेंटेज है वो वो अलग हिसाब से बटा हुआ है। यहाँ तीन प्रत्याशी में जो निर्दलीय हिना साहब है, निश्चित रूप से लड़ाई में हैं वो।
तो लड़ाई आखिर किन से ये लड़ेंगे?
उनकी जो लड़ाई है वो बदलते आ, मतलब उनकी लड़ाई कुछ ही जगह पे अवध बिहारी चौधरी के साथ देखी जा सकती है, बाकी जगह पे डायरेक्ट उनका एनडीए के साथ ही उनकी लड़ाई है,
बाकी जगहों पे एनडीए। तो अगर मान लीजिए कि हिना साहब अगर एनडीए से लड़ रही हैं, कुछ जगहों पे अवध बिहारी चौधरी, तो इन दोनों में अगर देखा जाए हिना साहब और एनडीए में, इसमें कौन किस पर, बाकी जगहों पे एनडीए।
साथ ही उनकी लड़ाई है।
तो अगर मान लीजिए कि हिना साहब अगर एनडीए से लड़ रही हैं, कुछ जगहों पे अवध बिहारी चौधरी, तो इन दोनों में अगर देखा जाए हिना साहब और एनडीए में, इसमें कौन किस पर भारी पड़ सकता
नहीं देखिए, निश्चित रूप से एनडीए के साथ वोट बैंक जो है वो साइलेंट वोट बहुत ज़्यादा है।
है? साइलेंट।
वैसे भी लोग हैं जो घरों से निकले हैं और निकल के वो सीधे उनका मूड जो है वो कहीं स्विप नहीं किया है, वो एकदम टारगेट है कि हमको कहाँ देना है। कहीं लोग विचलित करने की कोशिश की फिर भी विचलित नहीं हुआ, जिसमें आधी आबादी महिलाओं को आप दरकिनार नहीं कर सकते हैं, महिलाओं को नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। कई ऐसे केसेस मुझे देखने को मिले हैं कि पुरुष, घर के पुरुष जाकर मारे हैं कहीं और वोट, और महिलाएं जाकर वोट अलग वोट की हैं, वो अपने हिसाब से किया, उनका माइंड बिल्कुल क्लियर था। तो ऐसे में तो एनडीए का पलड़ा निश्चित रूप से भारी है।
बिल्कुल, चलिए इनका भी कहना है दीनबंधु जी का कि एनडीए का पलड़ा भारी है। अब जान लेते हैं राजेश पांडे जी से। राजेश जी, आ, क्या आपको लग रहा है कि सिवान का जो एग्जिट पोल होगा वो किस तरह का हो सकता है?
पिछले जो दो बार का चुनाव है, यानी 2014 का चुनाव और 2019 का चुनाव, वो बिल्कुल सेट पैटर्न पे था। सेट सेट पैटर्न पे था। जो दो लोग थे उनका अपना वोट बैंक बिल्कुल सुरक्षित था और यही कारण था कि दोनों बार प्रत्याशी, एक बार भाजपा के प्रत्याशी ओम प्रकाश यादव थे, फिर जदयू को यह सीट गई तो कविता सिंह, दोनों का मार्जिन एक लाख के से थोड़ा सा ऊपर से ये लोग जीते। इस बार इस चुनाव में 2024 के चुनाव में ये जो मुख्य रूप से त्रिकोणात्मक लड़ाई है, त्रिकोणात्मक लड़ाई है, ये बिल्कुल ये बात क्लियर है।
गुणात्मक है, इसको मानते हैं?
तो त्रिकोणात्मक लड़ाई में इन तीनों पा-, पार्टियों का जो कोर वोटर है उसका बेस इधर उधर हुआ है। इसी वजह से ये चुनाव जो है वो सबसे ज़्यादा दिलचस्प हुआ है, क्योंकि जो स्वर्ण मतदाता है एनडीए का वो सिवान में खिसक के निर्दलीय प्रत्याशी के पास, हेना साहब के पास जा रहे हैं, जा रहे हैं। और जो महागठबंधन का जो कोर वोटर है, जो मुसलमान है, वो एम वाई समीकरण ध्वस्त होते हुए वो छिटक रहा है। तो ये जो सबसे बड़ा दिलचस्प स्थिति ये है। तो यहाँ पे ये कहना चाहिए कि हमारे यहाँ जो सिवान में 18 लाख,
राजेश जी, इसमें सवाल ये है कि मान लीजिए कि अगर एम जो है RJD से छिटक कर कहीं और चला जा रहा है, निर्दलीय के साथ ही चला जा रहा है, तो वाई तो उधर से छिटक कर दूसरे तरफ तो चला जा रहा है।
देखिए कोई छिटक के कहीं जाए, एम छिटक नहीं सकता है। एम का वोट जो है वो टोटल वोटिंग का 70 परसेंट गिरेगा ही गिरेगा और एक जगह गिरेगा। अगर जो लोग इस मुगालते में हैं कि उनका दस हजार, उनका दस हजार, उनका ऐसा उनका वोट नहीं जाता है।
तो आपको क्या लग रहा है कि त्रिकोणीय लड़ाई में कौन किस पर बीस पड़ सकता है?
त्रिकोणीय में थोड़ा सा एज जो है वो राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन को है,
है इस बात को मानते हैं कि एनडीए भारी है,
एनडीए भारी है। वो पचास साठ हजार जो हम लोग का अभी आकलन है उस वोट के अनुसार पचास साठ हजार, लेकिन लेकिन जो स्वर्ण जाति का जो वोट पड़ा है इसमें कहीं ज्यादा सेंधमारी हो गई होगी तो हाँ एनडीए बड़ी अच्छी तरह से निकल जाएगा। अगर उस स्वर्ण वोटरों में कहा गया है लेकिन नहीं दिया गया, जैसे हमारे साथियों ने बताया कि महिलाओं ने नहीं दिया है, अगर ये स्थिति रही तो जीत का अंतर राजग प्रत्याशी का ज़्यादा होगा, ज़्यादा हो जा सकता है।
ज्यादा हो जा सकता,
और अगर महागठबंधन के उम्मीदवार दो लाख से ऊपर ले जाते हैं तो इसका खामियाजा दोनों को भुगतना पड़ेगा, दोनों के वोटर, दोनों के वोटरों को भुगत, दोनों को नुकसान होगा।
दोनों को नुकसान हो सकता है।
राजग के जो राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन का जो वोटर है उसमें जो दलित और महादलित है उसको महागठबंधन खींच ले जाएगी, और उधर से भी जो मुस्लिम वोट है और जो कुछ वो है वो इधर खींचेगा।
चलिए अभिषेक से फिर से जान लेते हैं। अभिषेक जी, आपने सुना तीन चार लोगों से जो पत्रकार बंधु हैं, अब इस पर क्या कहेंगे आप?
बिल्कुल आ, सभी ने एक बात कहा कि निर्दलीय प्रत्याशी को इन्होंने ये लड़ाई में बताया आगे, हालांकि ये कहा कि एनडीए ही जीत की संभावना है। थोड़ा सा इत्तेफाक मैं इससे रखता हूँ, लेकिन मैं फिर यही कहूँगा कि इस अपनी बात को साबित करने के लिए मैं थोड़ा सा पीछे जाऊँगा। 2020 में जो विधानसभा चुनाव हुए थे उसमें भी एनडीए के कैंडिडेट थे, लेकिन ओम प्रकाश यादव थे, मोदी लहर भी थी, लेकिन उसके बावजूद राष्ट्रीय जनता दल के जो कैंडिडेट थे Awadh Bihari Choudhary चुनाव जीत गए, अच्छे मतों से चुनाव जीत गए।
प्रकाश यादव थे
तो मैंने पहले ही कहा कि सिवान में जो है कि वो एक दूसरा फैक्टर काम करता है, वो शहाबुद्दीन वर्सेज एंटी शहाबुद्दीन ही रहता है।
और वो फैक्टर इस बार भी काम किया है।
और फैक्टर इस बार भी काम किया है। आपको बताऊं, ये एक आश्चर्यजनक बात है कि जब मोहम्मद शहाबुद्दीन जिंदा थे, उनके जीवित रहते उनकी पत्नी Hena Shahab तीन बार चुनाव लड़ी। क्योंकि ऐसा माना जाता है कि मुस्लिम वोटरों पर मोहम्मद शहाबुद्दीन का बहुत खासा पकड़ था,
बिल्कुल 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 पकड़ थी, बहुत पकड़ जी।
और उस समय वो RJD के टिकट से चुनाव लड़ती थी, जिसमें वाई समीकरण भी एम के साथ शामिल हुआ करता था। इसके बावजूद भी वो उन्हें हार का ही मुंह देखना पड़ा था तीनों बार। तो इस बार सारी परिस्थितियां उल्टी हो गई हैं। इस बार तो वाई समीकरण उनके साथ जा नहीं रहा है। RJD के जो कैडर वोट है वो भी उसमें से एक परसेंट भी नहीं मिलने वाला है, और मुस्लिम वोट ही है। जबकि मैं बताऊं कि इनकी कुछ अपनी जो पर्सनल चीज़ें रही हैं, अदावतें भी रही हैं, तो मेरा मानना है कि इसमें मुस्लिम वोट भी कहीं कहीं कई जगह से वहाँ भी बट गए हैं, Hena Shahab को नहीं मिले हैं।
तो बटे हैं तो फिर मुश्किल हो सकता है।
जी बिल्कुल, तो इसीलिए मैंने कहा कि Hena Shahab के लिए मुश्किल है और लड़ाई जो है वो दोनों पार्टियों के बीच RJD और एनडीए के बीच में ही मुख्य रूप से लड़ाई है।
देखिए, आपने देखा कि कई पत्रकार बंधुओं से बातचीत हुई, हालांकि सभी लोगों ने अपने अपने तरीके से एग्जिट पोल को बताया bihar tak पे। हालांकि ये इनके मंतव्य थे, आ, इन लोगों ने बूथ पे घूमा है और जिस तरीके से जो बूथों के हिसाब से जिस तरीके से जो वहाँ पे आ, दिखाई दिया है सीन, उसके हिसाब से इन लोगों ने अपनी बातों को रखा है। लेकिन चार तारीख को, चार जून को जो रिजल्ट आएंगे वही सब कुछ क्लियर होगा कि आखिरकार सिवान का एमपी कौन होता है और किसे जनता चुनकर आ, भेजने का काम करती है। कुछ लोगों ने कहा कि एनडीए, हालांकि नाम लिया कि आ, बताया कि निर्दलीय लड़ाई में है, लेकिन कहीं ना कहीं एनडीए भारी है। और ये संख्या पांच पत्रकार यहाँ जो हमारे साथ यहाँ पे हैं, इन पांचों पत्रकारों से जब बात हुई है तो तकरीबन तीन चार लोगों ने ये कहा है कि निर्दलीय लड़ाई में रहेंगी, लेकिन कहीं ना कहीं एनडीए भारी है। और कुछ लोगों ने कहा कि Awadh Bihari Choudhary यानी कि RJD और एनडीए की लड़ाई है। तो देखना होगा कि अब कौन किस पर भारी पड़ता है और सब कुछ क्लियर होगा कि आखिरकार सिवान का एमपी कौन होता है और किसे जनता चुनकर भेजने का काम करती है। कुछ लोगों ने कहा कि एनडीए, हालांकि नाम लिया कि आ, बताया कि निर्दलीय लड़ाई में है, लेकिन कहीं ना कहीं एनडीए भारी है। और ये संख्या पांच पत्रकार यहाँ जो हमारे साथ यहाँ पे हैं, इन पांचों पत्रकारों से जब बात हुई है तो तकरीबन तीन चार लोगों ने ये कहा है कि निर्दलीय लड़ाई में रहेंगी, लेकिन कहीं ना कहीं एनडीए भारी है। और कुछ लोगों ने कहा कि Awadh Bihari Choudhary यानी कि RJD और एनडीए की लड़ाई है। तो देखना होगा कि अब कौन किस पर भारी पड़ता है और चार जून को जब फैसला सामने आएगा, परिणाम सामने आएंगे, तभी पता चलेगा कि सिवान का एमपी कौन होता है। हमारे सहयोगी रिशु के साथ चंदन कुमार, bihar tak, सिवान।